आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग VS Code को अपने इस फोन में इस्तेमाल कर सकते हो। मैं ये फोन इस्तेमाल करूंगा, आप लोग को लाइव स्क्रीन दिखाऊंगा। आप में से कई लोग मुझे रीच आउट करते हैं Instagram वगैरह पर इस प्रॉब्लम को लेकर। आज मैं वो प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा और आप लोगों को टर्मक्स के थ्रू इस फोन में VS Code चलाकर दिखाने वाला हूं। चलते हैं फोन की स्क्रीन के अंदर और स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो मैं आ चुका हूं अपनी computer, in fact mobile screen के अंदर, और इस मोबाइल स्क्रीन में आने के बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कैसे आप लोग को टर्मक्स इंस्टॉल करना है। तो मैंने लिखा हुआ है एक कॉम्प्रीहेंसिव ब्लॉग पोस्ट इस टॉपिक पर, जिसको मैं ओपन करने वाला हूं। और ओपन करने के बाद आप लोग देख सकते हो कि how to install VS Code in Android phone. मैंने इसको अपडेट किया हुआ है एज पर 2023, और आपको पहला जो स्टेप करना है वो है इंस्टॉल करना है टर्मक्स इस लिंक का इस्तेमाल करके। तो मैं इस लिंक के अंदर जाऊंगा और यहाँ से टर्मक्स को डाउनलोड करूंगा। आप लोग नोट इस बात का करें कि आपको जो टर्मक्स इंस्टॉल करना है वो यहीं से करना है, आप लोग कहीं और से ना करें, प्ले स्टोर वगैरह से ना करें, वरना वो चलेगा नहीं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से इसको डाउनलोड कर रहा हूँ फाइल को, और डाउनलोड करने के बाद मैं इसको ओपन करने वाला हूँ। ये 100 एमबी की फाइल है तो टाइम तो लेगी थोड़ा डाउनलोड होने में। मैं इसको डाउनलोड करके वापस आता हूँ। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं डाउनलोड हो चुकी है। मैं इसको खोल रहा हूँ, इंस्टॉल करूँगा इस ऐप को। कभी-कभी आपसे पूछता है कि थर्ड पार्टी से इंस्टॉल करना चाहते हो ऐप की नहीं, तो आपको वहाँ पर येस बोल देना है। ऐप इंस्टॉल हो चुकी है, इसको ओपन करेंगे, सब कुछ अलाउ करेंगे। और अब ये रहा मेरा क्रोम और वो रहा मेरा टर्मक्स। इनफैक्ट, uh, मैं क्या करूँगा कि यहाँ से जो भी कमांड्स है वो एक एक करके सिंपली कॉपी करता जाऊंगा और मेरा काम होता जाएगा। तो सबसे पहला कमांड जो मुझे कॉपी करना है वो क्या है, पीकेजी अपडेट। तो इसे कॉपी किया यहाँ से और मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। तो मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया, एंटर मार दिया। जैसे ही मैं एंटर मारूंगा ना, ये पीकेजी अपडेट जो है चल जाएगा। अब ये कह रहा है टेस्टिंग दी अवेलेबल मिरर्स, और यहाँ पर ये जो है काम शुरू हो गया। तो जितनी देर में ये हो रहा है मैं क्या करूँगा, दूसरा कमांड कॉपी करके लाऊंगा। तो पीकेजी अपडेट के बाद मुझे पीकेजी अपग्रेड करना है। पीकेजी अपग्रेड मैंने कॉपी कर लिया और मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा। एक बार पीकेजी अपडेट जो है हो जाता है। तो अब ये मुझसे पूछ रहा है कि आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, मैं वाई एंटर मार दूंगा। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा मैं वापस आऊँगा। अब ये मुझसे कोई सवाल पूछ रहा है तो मैं यहाँ पर वाई एंटर कर दूंगा। तो जैसे जैसे मुझसे सवाल पूछा जाएगा मैं वाई एंटर वाई एंटर मारता जाऊँगा। और यहाँ पर ये जैसे ही रुके तो इसका मतलब ये कोई सवाल पूछ रहा है, वाई एंटर आप लोग मार देना। इतनी बार कभी-कभी आपको मारना पड़ता है कि क्या ही बताऊँ। और उसके बाद आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है पीकेजी अपग्रेड को, और यहाँ पर पीकेजी अपग्रेड भी आपका चल पड़ेगा। तो यहाँ पर ये सारे काम करने के बाद मैं यहाँ पर पी रूट डिस्ट्रो जो है वो इंस्टॉल करूँगा। तो इसका कमांड मैंने दिया हुआ है, और पी रूट डिस्ट्रो क्या करेगा, हमको उबंटू इंस्टॉल करने में हेल्प करेगा। तो मैंने यहाँ पर ये कमांड चला दिया है, और इसके बाद जो अगला कमांड मैं चलाने वाला हूँ वो है उबंटू को इंस्टॉल करने का कमांड। तो वो देखना आप मैं कैसे चलाऊंगा। तो पी रूट डिस्ट्रो मैंने यहाँ पर कर दिया है। अब इसके बाद आप चाहो तो देख सकते हो पी रूट डिस्ट्रो लिस्ट करके कौन कौन से डिस्ट्रोज अवेलेबल हैं, लेकिन मैं अभी बताए क्या करूँगा, जल्दी से उबंटू इंस्टॉल करूँगा यार कॉपी करके। तो उबंटू इंस्टॉल करते हैं हम लोग, इसको पेस्ट किया और उबंटू इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाना चाहिए। और ये देखो डाउनलोड करना स्टार्ट कर दिया इसने, एकदम Plain and smooth crystal clear process है एंड्रॉयड में। अब ये करने के बाद आपने क्या करना है कि P root distro log in Ubuntu करना है, ठीक है। लेकिन उबंटू इंस्टॉल हो जाए पहले, हाँ हो गया। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग पूछेंगे मैं कौन सा फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, ये one plus nine R T है। अब देखो root at the rate local host लिख कर आ गया क्योंकि मैं उबंटू में लॉग इन हो चुका हूँ, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, उबंटू में लॉग इन करने के बाद कोड सर्वर को डाउनलोड करूँगा। A P T update, A P T upgrade आप कर लेना, ठीक है, क्योंकि ये आपको दोबारा करना पड़ेगा क्योंकि हम अभी उबंटू में आ चुके हैं। तो आप ये मत सोचना कि हमने पहले किया तो था अपडेट और अपग्रेड, ये डिस्ट्रो के अंदर आ चुके हैं हम उबंटू के अंदर, तो ये दोबारा करना पड़ेगा। ए पी टी अपडेट किया मैंने और अपग्रेड को भी कॉपी करके थोड़े तेज़ हाथ चलाते हुए मैं दोनों काम करूंगा। और यहाँ पर हम दोबारा से पेस्ट करेंगे लॉन्ग टैप करके। ये कह रहा है कि भाई इंस्टॉल कर दिया जाए सब कुछ, येस कर दो भाई। और अगला कमांड हम लेकर आएंगे, डब्ल्यू गेट को इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करके क्या होगा कि हम विजुअल स्टूडियो कोड जो कि कोड सर्वर है उसको डाउनलोड कर पाएंगे, अनजिप कर पाएंगे और इंस्टॉल कर पाएंगे। वेट करते हैं इसके ख़त्म होने का। एंड यस, ये हो गया। पेस्ट करेंगे, डब्ल्यू गेट को इंस्टॉल करेंगे। पूछेगा क्या सच में करना चाहते हो, हाँ भाई मजाक थोड़ी कर रहा हूँ, वाई एंटर, ठीक है। और इसके बाद क्या होगा कि डब्ल्यू गेट इंस्टॉल करने के बाद हम ये डब्ल्यू गेट से कोड सर्वर को डाउनलोड करेंगे। तो ये कोड सर्वर बेसिकली डाउनलोड करना स्टार्ट कर देगा जैसे ही मैं अगला कमांड चलाऊंगा। तो, तो जो डब्ल्यू गेट कोड सर्वर का लिंक है वो सारा मैंने दिया हुआ है और ये जो गाइड मैं यूज़ कर रहा हूँ इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑल राइट, तो ये स्टेप भी हो गई है। पेस्ट करते हैं डब्ल्यू गेट का ये वाला कमांड जो कि हमको कोड सर्वर डाउनलोड करने में हेल्प करेगा। अब आप लोग देखो ये टार वाला कमांड हमने चलाना है जो कि क्या करेगा, ये जो हमने कोड सर्वर डाउनलोड किया है इसको अनजिप करने में हमें हेल्प करेगा। एक बार हमने इसको अनजिप कर लिया, उसके बाद आपका फ़ोन कुछ ऐसे दिखेगा, तो आप एकदम हैकर दिखेंगे। तो अगर आपको हैकर दिखना है तो ये दिखा देना किसी को, अगर वो कहे कि आप हैकर नहीं है तो, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमने अनजिप भी कर लिया, ठीक है। हमने अब क्या करना है, सिंपली इस फोल्डर में जाना है, इस सी डी कमांड का इस्तेमाल करके, और इसके बाद बिन में जाना है, ठीक है। तो हम पेस्ट करेंगे, एक एक करके दोनों कमांड चलाएंगे। हम देखो बिन के अंदर आ चुके हैं, तो हम बिन वाले फोल्डर में आ चुके हैं। और अब हमें सिंपली एक पासवर्ड सेट करना है, export password is equal to password करके। ये पासवर्ड आपका थोड़ा सिक्योर पासवर्ड हो सकता है, लेकिन पता है क्या होता है, मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, अगर फ़ोन आपका है, आपकी कोई ट्रिलियन डॉलर कंपनी नहीं चल रही है जो कि लुट जाएगी आपके गलत पासवर्ड होने से फ़ोन में, वो भी आप ही के, तो पासवर्ड ही डाल लो, मैं बता रहा हूँ, ठीक है, एक्सपीरियंस। मुझे पता है बहुत सारे लोग डिसएग्री करेंगे, कहेंगे यार पासवर्ड तो अच्छा होना चाहिए, कैसी बातें कर रहे हो। और यहाँ पर हम डॉट स्लैश कोड सर्वर इसको चला देंगे और हमारा कोड सर्वर चल जाएगा। आप देखो चलना स्टार्ट हो रहा है ये code server, listening on this socket, और ये थोड़ा टाइम लेगा इनिशियलाइज वगैरह होने में। फिर मैंने देखो स्क्रीनशॉट्स भी डाले हुए हैं गाइड में ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। अब आपको सिंपली क्या करना है, अपने क्रोम ब्राउजर में local host colon eighty eighty पे जाना है। Local host colon eighty eighty में आप जैसे ही जाओगे आपको VS Code चलाने को मिल जाएगा। तो मैं आप लोग को जल्दी से लोकल होस्ट कॉलन 8080 में ले जाता हूँ। लोकल होस्ट 3000 नहीं यार, 8080, 80 80। देखो मैं भी फ़ोन में क्या क्या करता रहता हूँ, 3000 सजेस्ट ही कर रहा है वो। और यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डाल दो जो है पासवर्ड, ठीक है, स्पेलिंग ठीक से डालना। और जैसे ही आप पासवर्ड डालेंगे आप देख सकते हो यहाँ पर ये आपका VS Code चल चुका है। कॉन्ग्रेचुलेशंस, मज़े करें अब आप लोग। एक नई फाइल बनाते हैं यहाँ पर, न्यू टेक्स्ट फाइल बनाकर देखते हैं। This is an awesome day as I have set up VS Code on my phone. और मैं बस आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि ये सारी की सारी स्टेप्स मैंने करके आप लोगों को दिखाई हैं। कोई भी इशू होता है एक बार कमेंट सेक्शन में डालना और दूसरों की भी हेल्प करना। मेरे हिसाब से ये सारी स्टेप्स जो हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं। बाकी बहुत सारे काम है जो आप कर सकते हो। उबंटू डिस्ट्रो में पाइथन इंस्टॉल करना, पाइथन चलाना अपने फ़ोन में, इसको एक रिमोट पाइथन इंटरप्रेटर से कनेक्ट करना, बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं कुल मिला के मैं ये कह रहा हूँ। तो आप लोग जो है बिल्कुल भी इस चीज़ की टेंशन ना लें। आई होप कि आप लोग को ये गाइड समझ में आ गई होगी और आप लोग का जो ये सर्वर चल रहा है इस सर्वर को स्टॉप मत करना कृपया करके, क्योंकि इस सर्वर को स्टॉप करोगे तो आपका VS Code भी चलना बंद हो जाएगा। मैं कुछ कॉमन क्वेश्चंस को आंसर कर देता हूँ। कुछ लोग क्या करते हैं कि एक एक करके कमांड कॉपी पेस्ट ठीक से नहीं करते हैं, कोई ना कोई कमांड मिस कर देते हैं, उनको प्रॉब्लम आती है। दूसरे लोग वो होते हैं जिनको टर्मक्स जो है सही जगह से इंस्टॉल करना नहीं आ रहा होता है और वो कहीं और से टर्मक्स इंस्टॉल करते हैं और वो टर्मक्स चलती नहीं है, ठीक है। जैसे जैसे मैंने किया है एक भी स्टेप को मिस मत करना। थोड़ा सा भी अपना दिमाग आप लोग ये सोच के मत लगाना कि यार बात तो वही है, कभी-कभी बात तो वही है लगता है लेकिन बात तो वही नहीं होती है। तो आप एग्जैक्टली स्टेप्स को फॉलो करें और आपका टर्मक्स आपके एंड्रॉइड फ़ोन में चल जाएगा। आई होप कि आप लोग को इस वीडियो से कुछ मदद मिली होगी। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.